नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल RS TUTORIAL में। आज हम लोग चिंतन व चिंतन के प्रकार यानी कि thinking and types of thinking के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। लेकिन इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आप अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे दिखने वाले बेल आइकन को हिट कर लें। बेल आइकन को हिट करने से आपको हमारे नोटिफिकेशन समय से मिलते रहेंगे और आप हमारे इन वीडियोस से लाभान्वित होते रहेंगे। और इस जो वीडियो का PDF है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दिया हुआ है, तो आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं अपना टॉपिक जो है चिंतन व चिंतन के प्रकार। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, कभी-कभी होता है ना कि एग्जाम में परिभाषाएँ पूछ ली जाती हैं और नाम दे दिया जाता है कि ये किस जो है मनोवैज्ञानिक ने या किस वैज्ञानिक ने ये डेफिनेशन दी थी। तो सबसे पहले जो एक इम्पॉर्टेंट डेफिनेशन सामने आती है वो है चिंतन की डेफिनेशन। प्रतिमाओं, प्रतीकों, संप्रत्यों, नियमों एवं अन्य मध्यस्थ इकाइयों के मानसिक जोड़ तोड़ को चिंतन कहा जाता है। ये जो है हेमैन जी द्वारा दिया गया था, यह है कॉगन तथा हेमैन जी द्वारा दिया गया था। तो इसमें हम देख लेंगे कि क्या क्या है। प्रतिमाओं यानी कि इमेज, प्रतीक, चिन्ह जो होते हैं, संप्रत्यय, कॉन्सेप्ट, नियम यानी कि रूल्स, ये सारी चीजों के मध्यस्थ इकाइयों के मानसिक जोड़ तोड़ को चिंतन कहा जाता है। तो इंग्लिश में भी इसका डेफिनेशन है, thinking is described as the mental manipulation of images, symbols, concepts, rules and other meditational units. तो ये कॉगन तथा हेमैन जी द्वारा दिया गया था। अब हम अपने समझ से कि हम कैसे समझे कि चिंतन क्या होता है, उसको हम जानेंगे कि चिंतन क्या होता है। तो सबसे पहले चिंतन होता है कि जब भी हमें कोई आ, समस्या मिलती है और उसका समाधान करना होता है, समस्या और समाधान के बीच एक जो सही अनुक्रिया होती है, एक जो आ, सही से रिलेशन होता है उसके मध्य, उसी को चिंतन, हम अपने लैंग्वेज में चिंतन कह सकते हैं। अब हम देखेंगे कि हम कैसे समझेंगे कि चिंतन क्या है। तो चिंतन की प्रक्रिया की शुरुआत समस्या समाधान होने से होती है। चिंतन की शुरुआत कहाँ से होती है? जब भी हमारे सामने कोई समस्या आती है, हमारे सामने कोई प्रॉब्लम आती है, और उस समय चाहे वो मनुष्य हो या पशु हो, उन दोनों में से किसी के भी सामने ऐसी परिस्थिति या घटना आ जाए जिसमें हमें अपने लक्ष्य में पहुँचने का रास्ता सही से दिखाई ना दे, हमारे सामने समस्या आ जाए कि कैसे हम इस काम को कंप्लीट करें, किस प्रकार से इसको हम दूर करें अपनी प्रॉब्लम को, तो जब ये समस्या आ जाती है तो उसी को चिंतन कहा जाता है।
अब बात करते हैं कि चिंतन में सभी भिन्न भिन्न पहलुओं के समाधान को एक साथ संयोजित किया जाता है। पहले हम चिंतन को अलग अलग तरीके से देखते हैं, हर डायरेक्शन से देखते हैं, उसके बाद वो सारे जो हमारे अलग अलग हमने उसका समाधान निकाला है उसको एक साथ रखेंगे, संयोजित करेंगे, इकट्ठा करके रखेंगे, फिर हम जो है उस समस्या को सॉल्व कर सकते हैं। चिंतन में हमारी गत अनुभूतियां भी शामिल होती है, यानी कि पास्ट एक्सपीरियंसेस जो होते हैं शामिल होते हैं। अगर हमारे सामने कोई समस्या आई और उसके पहले हम इस प्रकार से, इस प्रकार के या फिर इससे रिलेटेड किसी समस्या से गुजर चुके हैं, तो वो जो हमारा पास्ट एक्सपीरियंस है वो हमें जो है हेल्प करता है उस समस्या को समाधान करने में। प्रत्येक चिंतन का एक उद्देश्य होता है कि समस्या को सुलझाना ही है। चिंतन हम करते हैं तो उसका एक लक्ष्य है कि हम चिंतन क्यों कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं ताकि जो हमारे सामने समस्या है वो सुलझ जाए, खत्म हो जाए। समस्या समाधान जो किया जाता है वो मेनली अधिकतर जो देखा गया प्रयत्न वो भूल विधि से किया जाता है। इसका क्या उदाहरण है कि जब भी हमारे सामने कोई प्रॉब्लम आती है, हम कई तरीके से ऐसे वैसे जितनी भी तरीके में मालूम होते हैं उस समस्या को दूर करने का प्रयास करते हैं और फिर उसमें कोई एक हमारा जो है एग्जैक्ट उस पर फिट बैठ जाता है जो हमारे तरीके हैं, और वो हमारा जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। इस तरीके से चिंतन प्रयत्न और भूल विधि पर आधारित हो सकता है, इसका उदाहरण है। सभी चिंतन लक्ष्य निर्देशित होते हैं, गोल ओरिएंटेड होते हैं। कितना भी हम चिंतन करते हैं सब गोल ओरिएंटेड होते हैं, कुछ ना कुछ उसका लक्ष्य ही होता है। चिंतन में भाषा, प्रतीक तथा प्रतिमाओं का काफी योगदान है। अगर हम चिंतन कर रहे हैं या तो हम उसको अपने भाषा के माध्यम से दूसरे तक पहुंचाएंगे और दूसरे की बात सुनेंगे, या फिर किसी प्रतीक, किसी चिन्ह के माध्यम से या प्रतिमाओं के माध्यम से, तो इनका काफी योगदान रहता है। अब हम बात कर लेते हैं कि एक सिंपली चिंतन क्या होता है। तो चिंतन एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है, एक कॉम्प्लेक्स मेंटल जो है एक प्रोसेस है जिसके सहारे प्राणी किसी समस्या का समाधान कर पाता है। ये नॉर्मल सी भाषा में समझने के लिए कि चिंतन एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है जिसके सहारे प्राणी किसी समस्या का समाधान करता है। कोई भी प्राणी, पशु या मनुष्य कोई भी होता है, तो हम आ, मतलब समस्या का समाधान कर पाते हैं। ये इस तरीके का एक जो है प्रोसेस है। अब हम बात करेंगे कि चिंतन के प्रकार क्या होते हैं। चिंतन के प्रकारों के बारे में भी हम अब बात करेंगे। चिंतन के जो प्रकार है वो जिम्बार्डो तथा रुक द्वारा दिया गया है। तो जिम्बार्डो और रुक के द्वारा चिंतन के दो प्रकार हैं, स्वली चिंतन और यथार्थवादी चिंतन। स्वली चिंतन यानी कि autistic thinking, यथार्थवादी वादी चिंतन, सॉरी यथार्थवादी चिंतन का मतलब realistic thinking. स्वली चिंतन यानी कि ऑटिस्टिक जो Thinking होती है वो क्या होती है कि हम काल्पनिक विचारों और इच्छाओं की अभिव्यक्ति करते हैं। हमारे मन में कुछ ऐसे काल्पनिक चीजें सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं और जो भी हमारी इच्छा मन में आती है उसी की अभिव्यक्ति को ऑटिस्टिक चिंतन कहते हैं। इसको हम एक उदाहरण के माध्यम से समझेंगे कि हमने मान लीजिए सपना देखा, सपना देखा और सबको बताया।
और एक और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं कि मान लीजिए कि कोई छात्र है, अभी पढ़ ही रहा है, पढ़ रहा है, उसके बाद वो इमेजिनेशन किए जा रहा है कि हम बड़े ऑफिसर बन जाएंगे, हमारे पास एक कार होगी, हम सैर पे निकलेंगे, यहाँ जाएंगे, वहां जाएंगे, ये घूमेंगे। कुछ उसके लिए ज्यादा प्रयास नहीं कर रहा है, वो भी एक स्टूडेंट है। वो क्या कर रहा है कि कल्पनाओं में जी रहा है, जो उसकी इच्छाएं हैं जो वो पूरी करना चाहता है उसकी अभिव्यक्ति करना चाह कर, कर रहा है। तो इसी को ऑटिस्टिक चिंतन कहते हैं, यानी कि Thinking बोलते हैं। अब हम बात करते हैं यथार्थवादी चिंतन। यथार्थवादी चिंतन मतलब जो आपकी वास्तविकता से संबंधित हो, सच आपके सामने चल रहा हो। जैसे कि क्या, मान लीजिए कि आप कहीं जा रहे हैं, आप कहीं जा रहे हैं और जाने में आपकी कार अचानक खराब हो गई, कार से जा रहे हैं, कार खराब हो गई। अब कार खराब हो गई तो हम कुछ कल्पना नहीं करेंगे, हम एक उसको यथार्थता से यानी वास्तविकता से जोड़ते हुए देखेंगे कि क्या पता इंजन खराब हो गया हो, क्या पता इंजन गर्म हो गया हो, क्या पता उसमें जो है ईंधन है वो खत्म हो गया हो। तो इस तरीके से हम उसको वास्तविकता से देखेंगे। तो ये स्वली चिंतन और यथार्थवादी चिंतन हो गया है। बाद में जो यथार्थवादी चिंतन है, मनोवैज्ञानिकों ने उसको तीन भाग में डिवाइड किया है। तो हम तीनों को के बारे में यहाँ बात करेंगे। यथार्थवादी चिंतन के तीन प्रकार किए गए। पहला क्या है, अभिसारी चिंतन यानी कि कन्वर्जेंट Thinking. दूसरा है सृजनात्मक चिंतन यानी कि क्रिएटिव Thinking, और तीसरा है आलोचनात्मक चिंतन यानी कि evaluative thinking. तो बात करते हैं <clears throat> अभिसारी चिंतन की। तो अभिसारी चिंतन को हम बोलते हैं निगमनात्मक चिंतन। निगमनात्मक यानी कि नियम से उदाहरण की ओर आप हमारे वीडियोस में देख सकते हैं, ये मैंने डिटेल डीपली समझाया है। नियम से उदाहरण की ओर यानी कि तथ्यों पे के आधार पर सही निष्कर्ष तक पहुंचना। आपके पास कई सारे कॉन्सेप्ट हैं, कई सारे तथ्य हैं, उन सबको इकट्ठा करके आप एक निष्कर्ष पर पहुंच रहे हैं। आप अपना दिमाग कुछ एक्स्ट्रा नहीं लगा रहे, जो आपके पास तथ्य ऑलरेडी हैं आप उसको देखते हुए सही निष्कर्ष तक पहुंच रहे हैं। इसमें जो हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस, हमारे अनुभव हैं, उनका भी उपयोग किया जाता है। उसको सोच, क्योंकि हम उसको उपयोग करके ही तो सोच पाएंगे कि कौन कौन से तथ्य हैं और किन किन चीजों को जोड़कर हमें निष्कर्ष तक पहुंचना है। दूसरा है सृजनात्मक चिंतन। सृजनात्मक चिंतन को जो है कहा जाता है आगमनात्मक चिंतन यानी कि इंडक्टिव Thinking. इंडक्टिव Thinking इस ये कैसे डिफरेंट है अभिसारी चिंतन से? इसमें जो निष्कर्ष तक हम पहुंचते हैं, तथ्य तो रहते हैं, साथ ही साथ हम अपनी ओर से भी कुछ नया जोड़ते हैं, अपनी ओर से भी कुछ नया जोड़ करके निष्कर्ष देते हैं। जैसे कि हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, पहले एग्जाम्पल देख लेते हैं अभिसारी चिंतन का। अभिसारी चिंतन में मान लीजिए आपसे पूछा गया है फाइव इंटू टू कितना होता है, तो फाइव इंटू टू आपको ऑलरेडी हमेशा से पता है, आप बता देंगे टेन। इसमें आपको अपनी तरफ से कुछ भी जोड़ना नहीं था। लेकिन अगर सृजनात्मक चिंतन की बात की जाए तो यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए कि कलम की कुछ विशेष उपयोगिताओं के बारे में बताइए, तो पहले तो हम बता देंगे कि कलम जो है यानी कि पेन वो इस कलर की है, लिखने में काम आती है, लेकिन कहा जाए कुछ स्पेशल क्वालिटी एक सामने आपके रख दिया जाए, कुछ स्पेशल क्वालिटी आप इसकी बताइए, तो वहां पे आपके पास्ट एक्सपीरियंस से काम नहीं आएंगे। वहां पे आपको अपना जो सामने दिख रहा है, अपने आप से आप कुछ जोड़ रहे हैं, कुछ जो भी आपको प्रत्यक्ष रूप से दिख रहा है वही आप निष्कर्ष उसका दे देंगे। तो यही डिफरेंस है अभिसारी चिंतन में और सृजनात्मक चिंतन में। अब बात करते हैं आलोचनात्मक चिंतन यानी कि evaluative thinking में। इसमें जो है किसी बात को व्यक्ति आराम से स्वीकार नहीं कर लेता है, उसके गुण देखता है, उसके दोष देखता है, हर पक्ष पहलू को देखते हुए उसको समझते हुए तब व्यक्ति बात को स्वीकार करता है। अगर मुझे किसी ने कुछ कहा और मैं मैंने एज यूजुअल उसको मान लिया, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है, तो बोला जाएगा कि मेरे अंदर आलोचनात्मक चिंतन की कमी है। लेकिन अगर मैंने उसके अच्छे पहलू बुरे पहलू सब कुछ देखते हुए उसका पूरी तरीके से इवेलुएशन करते हुए मैंने उस बात को स्वीकार किया है, तो बोला जाएगा कि इनकी आलोचनात्मक चिंतन की क्षमता बहुत अच्छी है। तो ये बात हो गई प्रकारों की, चिंतन के प्रकार। थोड़ी सी कुछ और जो थोड़े इंपॉर्टेंट चीज मुझे लगी है चिंतन में, वो है चिंतन के साधन यानी कि टूल्स और factors of thinking. तो जो टूल्स है Thinking के वो चार हैं। पहले जब हम कोई चिंतन करते हैं तो हमारे सामने एक इमेज बनता है यानी कि प्रतिमा बनती है, फिर उसको हम भाषा के माध्यम से दूसरे से समझते हैं या दूसरे को देते हैं, तो दूसरा हो गया यहाँ पे भाषा यानी कि लैंग्वेज। तीसरा है उस इन सारी चीजों से हमारे मन में जो है एक संप्रत्यय यानी कि एक कॉन्सेप्ट डेवलप होता है, तो जो संप्रत्यय डेवलप हो जाता है ये हमारा हो गया तीसरा। पहला है प्रतिमा, फिर भाषा, फिर संप्रत्यय और लास्ट है प्रतिज्ञप्ति यानी कि प्रोपोजिशन। प्रोपोजिशन क्या चीज होती है? मान लीजिए कि आपने कहा कि आ, लाल किला दिल्ली में स्थित है, तो लाल किला और दिल्ली दोनों को दो संप्रत्यय, दोनों दो चीजें हैं। लाल किला और दिल्ली दोनों अलग अलग अपने चीज में बात है। लाल किला लाल किला है और दिल्ली जो है देश की राजधानी है, लेकिन इन दोनों को आपस में जोड़ा गया है ना, ये दो संप्रत्यय है, दोनों को आपस में जोड़ते हुए एक तीसरा कॉन्सेप्ट ले आया गया है, तो उसी को प्रतिज्ञप्ति बोलते हैं। दो कॉन्सेप्टों को जोड़ करके एक तीसरे कॉन्सेप्ट को बना देना ही प्रतिज्ञप्ति होती है कि लाल किला दिल्ली में स्थित है। लाल किला अलग कॉन्सेप्ट हो गया, दिल्ली अलग कॉन्सेप्ट हो गया और लाल किला दिल्ली में स्थित है एक अलग कॉन्सेप्ट हो गया। तो इस प्रकार से चिंतन के चार साधन है, प्रतिमा, भाषा, संप्रत्यय और प्रतिज्ञप्ति। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको शेयर करना ना भूलें, लाइक भी करें और अपने सुझाव हमें समय समय पर देते रहें। धन्यवाद।